हालो डियर स्टुडेंट्स सोच्यो पॉइंट चैनल पर आप सभी का बहुत-बहुत सौगत हैं बच्चो इस चैनल को सपोर्ट करें ठीक है सब्सक्राइब वगरा कर लिया करें आज हम लोग बीए समस्टर टू के पेपर टू में सेकेंड चैप्टर के mcqs को solve करने जा रहे है ना फर्स चैप्टर कंप्लीट हो गया है चैप्टर का नाम है क्षेतरी विविदता हैं जिसमें स्वायत्ता पहचान और एकी करन के मुद्दे हैं फर्स कुशन आप लोग देख रहे हैं एक रास्ट के रूप में भारत की राजनीतिक सनरचना को किस आम से संबोधित करते हैं तो इसका आंसर आपका संघी संरचना क्योंकि यहां पर लोग सभा और राजय सभा दोनों पाय जाते हैं लोग सभा लोगों का प्रतिनेध्रत्व करती है और जो राजसभा है वो राज्यों का ठीक है कि नेक्स कुशन आप लोग देख रहे हैं कि भारत में एक शेत्रिय असंतुलन के लिए निम्लयंकित में से कौन सी दशा उत्तरदाई है शेत्रिय असंतुलन किसले होता है तो इसका आंसर बताने से पहले मैं आपको कुछ पताना चाहूंगी कि जैसे कि आपको पता है कि एक केंद्र सरकार होती है दूसरी राज्य सरकार होती है ठीक है तो अगर आप हमारे हाँ के राज्यों को देखो तेहां कि जो शेत्र हैं वो एक दूसरे से बिलकुल अलग अलग है भाशा धर्म ठीक है और रिसोर्सेस इन सारे मामले में सब अलग अलग है और खास बात ये कि जितने भी राज्य सरकार हैं वो अपने अलग पहचान बनाने की कोशिश करती है और दूसरी चीज़ वो ये कोशिश करती है कि वो अपने एरिया को जादा से जादा डेवलप कर पाए और जो केंद्र सरकार है उससे अधिक से अधिक आर्थिक साधन प् करना है तो वही मतलब कि सारे राज्य सरकारे अपने एरिया को कि स्थिती को मजबूत बनाने केंद्र सरकार से वित्तिय सहायता ज्यादा से ज्यादा प्राप्त करने की कोशिश करती है ठीक है और यह भी नियम है कि केंद्र सरकार बाद्धे नहीं होती कि वो राज्य को किसी भी विशेश राज्य को आर्थिक सुविधाय प्राप्त करे ही दे मतलब आर्थिक सुविधाय उसको दे ही दे जितना मांग रहा है इसके अलावा वेभारिक रूप से देखा जाता है कि जहां पर जैसे केंद्र सरकार में जिसकी सरकार है सेंटर में जैसे हमारे हाँ इस वक्त सेंटर में बीजेपी की गवर्मेंट है तो जिन जिन राज्यों में बीजेपी का government होगी मतलब केंद्र से related जिन जिन राज्यों में भी वह वाली government होगी तो वहाँ पर बड़े ही सोभाविक रूप से वहाँ पर ज्यादा help करती है केंद्र सरकार ठीक है ये चीज़ आपको clear हुई कि वहाँ पर आराम से अधिक से अधिक साधन वहाँ के एक शेत्रों के लिए उपलब्द करवाये जाते हैं और फिर क्या होता है जैसे एक राज्य है तो उसको दूसरे राज्य की तुल्ला में जादा लाभ मिलने लगता है और यहीं से क्या होता है ये जो हमारे यहाँ संग्ये विवस्था है संग्ये संरश्णा की एक केंड्र है दूसरा राज्य इसकी वज़े से भी और विविधता की वज़े से भी क्या होता है हमारे यहाँ शेत्री असंतुलन की दशा आरंब हो जाती है ठीक है तो answer आराम से guess कर सकते हूँ आप कि किसकी वज़ा से होता है शेत्रिय संतुले सत्ता रूड दल जो होता है सत्ता रूड राजनीतिक दल के स्वार्थ की वज़ा से सबको equally provide करें है ना कोई एक criteria set होना चाहिए कि किसको कितना देना है कि इस तरीकिये से कुछ होता नहीं है तो जिसकी विज़े से क्या होता है लूग संजाती हो जाते है साथ में कि यह आप question पिछले वाले वीडियो में solve कर चुके हो यह मैं नहीं बतावंगे आपको कि आप सध किया है फूर्ट कशन के kilka आप का संजातिय विविद्ताओं में व्रद्धी करने लगती है जब क्या होता है जो संजातिय विविद्ताओं में व्रद्धी करने लगती है कब संजातिय विविद्ताओं का मतलब समझते हो कि अगर किसी धर्म भाषा इस तरीके की चीजों को लेकर कि कोई differences है ठीक है जिसे एक एरिया में कुछ एक religion के लोग ज्यादा है ठीक है तो वो religion religion क्या कहता है मतलब मैं best हूँ मैं stressed हूँ तो इस तरीकी की कुछ condition होती है जैसे सांस्कृतिक भिन्नता होना समाज में यह तो बहुत ज्यादा नॉर्मल सी बात है और भारत में जो सांस्कृतिक भिन्नता है यहाँ पर इन सांस्कृतिक भिन्नताओं में एक ही करण होना चाहिए सहयोग होना चाहिए लेकिन यहाँ पर उसका उल्टा है यहां पर लोग बड़े पूर्वग रही है पहले जो उनके दिमाग में बना हुआ है वही मानते चलते हैं और विरोध करते हैं कि हमारी संस्कृती बेस्ट है ठीक है यह नहीं कि सारी संस्कृतियां जैसे मध्यकाल में मिलजुल करके रहती थी वैसा नही सारे धर्मों के साथ इक्वल ट्रीट करती है और खास बात यह कि धर्म से संबंधित मामलों में कोई भी हस्तक्षे गर्वेंट नहीं करती है प्रचार प्रसार वगेरा का फ्रीडम दिया हुआ है तो यही एक कारण है कि जिसकी वज़े से क्या होता है धार्मिक सुत्रिता जो लोगों को मिली हुई है वो हमारे समाज में आव्यवस्ता और धार्मिक उन्माद का सिच्वेशन लेकर के आ जाती है ठीक है जैसे कि मैंने अभी बताया कि किसी एक खास शेत्र में किसी विशेश धर्म के अन्यायों के संख्या बहुत अधिक है और वहां पर क्या होगा फिर जैसे माल लिजे कोई एक्स धर्म है ठीक है और वाई यह दो धर्म है एक एरिया के अंदर और एक्स की पॉपलिशन बहुत जादा है तो एक्स से कोई अगर केंडिडेट खड़ा हो जाता है एलेक्शन में तो यहां पर क्या होगा इसके तो बहुत कम है तो एक्स वाल लग महसूस करेंगे और इनके अंदर भी विरोध की भावना और इवन यह लोग दंगे फसाद यह सब करने पर भी उतर सकते हैं ठीक है तो यह सारी चीज़े होती है इसके अलावा जैसे हमारा समाज संजाती भिनताय तो बहुत सारी है इसमें लेकिन यहां पर दिक्कत कब होती है कि जब यहां जैसे कोई तेवहार बना रहे हैं कोई उत्सव मना रहे हैं तो उसको इस तरीके से मनाने की कोशिश करते हैं मतलब वो लोग जैसे एक्स रिलिजन की लोग जादा है तो वो लोग इस तरीके से फिर मनाने की कोशिश करते हैं अपने उत्सव को कि वो अपनी पावर दिखाने की कोशिश करते हैं कि मतलब जैसे हम लोग अगर कोई उत्सव मनाते हैं कोई फैस्टिवल मनाते हैं इस तरीके कि कोई से ज़्यादा powerful है तो जिससे क्या होता है विरोध की भावना दो दलों में पैदा हो जाती है और फिर क्या होता है बहुत ही ज़्यादा असंतुलन की जो condition है वो आने लगती है और क्योंकि government ने तो ऐसा कुछ decide नहीं किया कि ऐसे ही मनाना है आपको festival ऐसे नहीं मनाना है कि government तो लोगों के beliefs में कुछ भी create नहीं करना चाहती disturbance तो यह सारी चीज़े हैं जो problem create करती है तो आप यह देख सकते हो कि संजाती भिनताय छेत्री विवित्ताओं को में कब रद्धी करती है तो इसका सही appropriate answer होगा कि जब अल्प संख्यक वर्ग लिखा हूँ है तो यहाँ पर सही answer होना चाहिए डी कि विशेश धर्म के अनियायों में धार में कुनमाद अगर बढ़ने लगे तो क्या होगा लोग एक दूसरे को आपस में एक नहीं समझेंगे वो लोग सोचेंगे कि यह हमारे दुश्मन है है ना तो इस तरह के का answer होगा आपकर डी फिफ्ट कुशन क्या है निमनाकित म में से किस राजी की जनजाती है जनसंग्या का प्रतिशत सबसे जादा है तो अगर राजों की जनसंग्या के प्रतिशत के द्रस्टिक ओर से देखे तो वैसे तो राजस्थान इसके option में नहीं दिया है तो राजस्थान की जनसंग्या का जनजाती जनसंग्या का प्रतिशत सबसे ज़्यादा है ठीक है उसके बाद किसका नाम आता है जारखन का नाम आता है तो यह जो सेंसेस का डेटा बताया मैंने यह 2001 का आपको बताया है और इन चीज़ों का सीक्वेंस बता देती हूँ तो आप लोग इसको सीक्वेंस में लगा लिजे परसंटेज के हिसाब से सबसे ज़्यादा राजस्थान का तो नहीं है मैंने चक किया है तो 36 गड़ का है 31.76 परसंट समझ गया है तो यही टॉप है देन नाम आता है जहारखन का 26.30 परसंट देन नाम आया है राजस्थान का 12.56 परसंट ठीक है मिल्कुल वे कन्फ्यूज बत हो येगा थोड़ा सा डेटा अपोज़ेट सीक्वेंस में पहले लगा हुआ था तो फिर से मैं आपको बता देती हूँ कि सबसे प 26.76 परसंट जहारखन 26.30 परसंट राजस्थान 12.56 परसंट ये उस स्टेट की कितनी पॉपुलेशन का कितना परसंट जन जाती है उसके हिसाब से कुश्चन है और अगर पूछे कि कौन से स्टेट में सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है ट्राइप्स की तो आप क्या का होग की मत्यप्रदेश अगर हम गिंतिया करें लोगों की जंजातीयों की मतलब कितने लोग हैं तो हम मत्यप्रदेश कहें", वैसा अगर परसंटेज की बात करते तो मैंने आपको बता दिया नेक्स कुशन है आपका भारत के क्षेत्र में जनसंख्या में जनजाती जनसंख्या का प्रतिशत सबसे ज़्यादा है तो आपका प्रतिशत की बात हो रही है तो पूरवत्तर भारत में सबसे ज़्यादा परसंटेज पाया जाता है लेकिन जनसंख्या के मामले में पूरवत् और राज्य सरकारों के बीच तनाव का कारण नहीं है तो जब यह लोग यह सारे आप्शन्स पढ़ोगे आप लोग तो आराम से कर सकते हो बी आप्शन इस करेक्ट बहुत इजी है किस आयों की दुआरा शेत्री भिनताओं तथा स्वायत्ता की संदर में केरिंद सरकार को तुद की गए देखो जो आपका शेत्री भिनताओं और स्वायत्ता के संदर में जिसका नाम आता है वह आपका चिदंबरम आयोग है यह रिजर्वेशन से रिलेटिड था यह कुछ कश्मीर परिसीमन से रिलेटिड था ठीक है यह भी डिफरेंट है आंसर है आपका चिदं से उत्पन होने वाला कौन से एक मुद्दा है तो अभी आपको इतना लंबा एक्स्लीन किया था वह बजट वाला वित्ती सहायता वाला केंदर सरकार से तो उसमें आर्थिक वाला आ गया और संजाथियता मतलब सांस्कृतिक वाला आ गया तो क्या मुजारी थी मैं आपको क एक्षेत्रिय पहचान का मुद्दा आर्थिक और सांस्क्रितिक भिन्यताओं से उत्पन होने वाला एक प्रवुक मुद्दा है। Then next question है, एक्षेत्रिय और समंताओं की समस्या निम्नांकित में से किस समाज से अधिक सम्बंदित है। यह आपको लर्ण करना पड़ेगा विकास शील समाज।